बीकानेर के खाजूवाला में रिश्तों को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है। आरोप है कि एक पिता अपनी पंद्रह साल की बेटी से दो साल से दुष्कर्म कर रहा था। नमस्कार, मैं हूं Deepika Yadav और आप देख रहे हैं the pen pointers. Khajuwala क्षेत्र के अड़तीस साल के पिता ने अपनी ही नाबालिग बेटी को दरिंदगी का शिकार बनाया। बच्ची की मां की तीन साल पहले ही मौत हो चुकी थी। ऐसे में पिता दो साल तक अपनी बेटी का शोषण करता रहा। पीड़िता ने हिम्मत करके अपनी आप बीती चाचा को बताई, तब जाकर आरोपी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई गई। शिकायत के बाद खाजूवाला थानाधिकारी अरविंद सिंह शेखावत के अगुवाई में पुलिसकर्मियों ने आरोपी पिता को गिरफ्तार कर लिया है। हाल ही में एन सी आर बी ने रिपोर्ट जारी की थी, जिसमें दुष्कर्म के मामले में Rajasthan पहले नंबर पे है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने साल दो हज़ार इक्कीस के आंकड़े जारी किए हैं। ताज़ा आंकड़ों में Rajasthan में छह हज़ार से ज़्यादा दुष्कर्म के मामले सामने आए हैं। ये संख्या देश के दो बड़े राज्यों एम पी और यू पी से भी कहीं ज़्यादा है। साल दो हज़ार बीस में दर्ज हुए दुष्कर्म के प्रकरणों से एक हज़ार ज़्यादा प्रकरण साल दो हज़ार इक्कीस में दर्ज हुए हैं। अभी के लिए इतना ही। बने रहें हमारे यानी the pen pointers के साथ। धन्यवाद।